हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे vrat ki thali, जिसको हम बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी और बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे। मैं बनाऊंगी Sabudana Vada और व्रत में खाने वाली चटनी, सिंगाड़े के आटे के पराठे। चलिए फिर हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Welcome to my channel Anjali yummy tummy kitchen. तो सबसे पहले हम बनाएंगे Dahi ke Aloo. Dahi ke Aloo बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। हम एक पैन ले लेंगे, उसमें हम घी डालेंगे और हम उसमें जीरा डाल देंगे। फिर हम उसमें हरी मिर्च डालेंगे और इनको थोड़ी देर तक हम फ्राई करेंगे। फिर हम इसमें आलू डाल के इनको बहुत अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। आप आलू को जितना अच्छे से फ्राई करेंगे, हमारे Dahi ke Aloo उतने ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इनको बहुत अच्छे से फ्राई करिएगा, क्योंकि इनमें जितना हम फ्राई करेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। देखिए आलू हमारे फ्राई हो गए हैं बहुत अच्छे से। देखिए उसमें ब्राउन स्पॉट आ गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। एक मिक्सिंग जार लेंगे, उसमें हम डालेंगे मूंगफली के दाने और उसमें हम डाल देंगे दही। अगर आप खट्टा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप इतना दही डालिए, अगर आप कम खट्टा खाना चाहते हैं तो आप इस दही थोड़ा कम कर सकते हैं। फिर हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और हम डालेंगे जीरा पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये स्टेप करने से हमारे दही जो है कढ़ाई में डालने के बाद फटता नहीं है। फिर हम बहुत ज़रा सा ऑयल डालेंगे, मतलब घी डालेंगे। मैंने बस हाफ टी स्पून घी डाला है। फिर इसमें हम दही का छौंक लगा देंगे। फिर इसको हम जल्दी जल्दी चलाते हुए थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और इसको हम थोड़ी देर तक भूनेंगे। इसको हमें कंटिन्यूस चलाते रहना है, वरना दही हमारा फट जाएगा। फिर जो हमने आलू फ्राई करके रखे थे वो आलू इसमें डाल देंगे और इन आलू को दही के साथ हम थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे। मैंने एक दही वाली अरबी की सब्जी भी शेयर की है, उसका लिंक मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगी, तो अगर आप चाहते हैं तो आप उसकी रेसिपी भी चेक कर सकते हैं। फिर हम इसमें पानी डाल देंगे और इसको हम थोड़ी देर तक बॉयल आने देंगे। इसको हम थोड़ी सी गाढ़ी बनाएंगे, इसलिए हम पानी इसमें कम डाल रहे हैं। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे सेंधा नमक, क्योंकि व्रत में हम सेंधा नमक ही खाते हैं। अगर आप नमक नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। फिर हम उसको अच्छे से बॉयल होने देंगे। जब बॉयल हो जाएगा तब भी आप इसमें नमक डालिएगा, वरना दही फटने का डर रहता है। देखिए सब्जी हमारी तैयार हो गई है। अब इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे। लीजिए हमारे टेस्टी से Dahi ke Aloo की सब्जी तैयार है। चलिए अब हम बनाते हैं अपनी दूसरी रेसिपी, जो है सिंगाड़े के आटे के पराठे। आप चाहे तो इनकी पूड़ी भी बना सकते हैं। मैंने लिया है सिंगाड़े का आटा, मैंने डेढ़ कप आटा लिया है।
अब हम लेंगे बॉईल किए हुए आलू, जिसको हम मीडियम वाले ग्रेटर से हम इसको ग्रेट कर लेंगे, क्योंकि इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए, वरना इसको हमें आटा लगाने में हमें थोड़ा दिक्कत आएगी। इसके लिए हम इसको हाथ से ग्रेट कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो इसको हाथ से भी फोड़ सकते हैं। फिर हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। फिर हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इसको आलू से ही इसका आटा मारना है। अगर आपको लगता है कि इसमें थोड़ा सा पानी की ज़रूरत है तो आप थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल किया है। फिर हम उसको डाल के एक अच्छा सा स्मूथ सा डो बना लेंगे। लीजिए, आटा हमारा लग के तैयार है। इसको हम दस मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। अब हम इनके लोई लेंगे एक और इसको अच्छे से स्मूथ करते हुए हम इसको गोल आकार देंगे। फिर हम उसको सिंगाड़े के आटे से ही डस्ट करेंगे और एक हम पॉलीथिन ले लेंगे, उसके बीच में अपनी लोई रख के इसको हम बहुत ही हल्के हाथों से इसको हम बेल लेंगे। फिर हम इसको निकालेंगे। ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको निकालने में। फिर हम इसको एक तवे पे डाल देंगे और उसको हम पलट कर इसमें घी लगा लेंगे, क्योंकि व्रत में हम घी ही खाते हैं। अगर आप कोई और भी ऑयल खाते हो व्रत में तो आप वो वाला ऑयल यूज़ कर सकते हैं। उलट पुलट कर दोनों साइड गोल्डन होने तक हम घी लगा के इनको सेक लेंगे। इनको हम थोड़ा दबा दबा के सेकेंगे ताकि अंदर तक हमारे पराठे अच्छे से पक जाएं। तो लीजिए, हमारा एक पराठा बनके तैयार हो गया है। इसी तरह हम अपने और भी पराठे बना लेंगे। उनको भी हम अलट पलट कर हम उसमें घी लगाते हुए उनको भी हम अच्छे से सेक लेंगे ब्राउन होने तक। चलिए हम फटाफट से अपने सारे पराठे बना के तैयार कर लेते हैं। मैंने तो दही की अरबी शेयर की थी पहले, आप चाहें तो आप दही की अरबी भी व्रत में बना सकते हैं। बस जो चीज़ें आप व्रत में नहीं खाते हैं उनको आप स्किप कर दीजिएगा और आप दही की अरबी भी व्रत में बना सकते हैं। अब हम बनाएंगे Sabudana Vada. उसके लिए मैंने साबूदाना लिया है डेढ़ कप, उसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था। फिर मैंने दो तीन घंटे तक इसको भिगा दिया था और पानी इसके बिल्कुल मैंने ज़रा सा ऊपर रखा था। बहुत ज़्यादा हम पानी नहीं डालेंगे वरना ये थोड़ा गीला गीला रहेगा। तो देखिए मेरा बिल्कुल सूख गया है और एकदम खिला खिला साबूदाना है।
मैंने दो तीन घंटे पहले इसको भिगा दिया था। फिर हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और हम इसमें छोटे वाले ग्रेटर से हम आलू लेंगे और आलू को हम इसमें ग्रेट कर लेंगे। आपको इसमें अच्छे से ग्रेट करना है क्योंकि ग्रेट किए हुए आलू से हमारे बड़ा बहुत ही ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बनेंगे। फिर हम इसमें डाल डालेंगे चॉप की हुई धनिया, चॉप की हुई हरी मिर्च और हम इसमें डालेंगे मूंगफली का पाउडर, जिसको मैंने भून के मैंने कच्ची मूंगफली यूज़ करी है। इसको मैंने भून लिया था और इसका मैंने दरदरा पाउडर बना लिया है। इसको आपको बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा पाउडर ही बनाना है। फिर हम इसमें डाल देंगे सेंधा नमक और हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, जीरा पाउडर जिसको मैंने भून के पीस लिया था, और हम इसमें डालेंगे जीरा। आप इसमें से जो भी चीज़ व्रत में नहीं खाते हैं उसको आप स्किप कर सकते हैं। मैं जो जो चीज़ें खाती हूँ मैंने वो चीज़ें इसमें डाली हैं। फिर इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा साबूदाना बड़ा का मिक्सर तैयार हो गया है। अब इसका हम थोड़ा सा अमाउंट हाथ में लेंगे, हाथों को हम घी से ग्रीस कर लेंगे और इसको हम गोल गोल एक बॉल का शेप देके इसको चपटा कर देंगे और इसके किनारे भी हम इस तरह दबा दबा के अच्छे से हम इसको चिकना कर देंगे। देखिए एक बड़ा मेरा बनके तैयार हो गया है। चलिए अब हम दूसरा बड़ा भी बना लेते हैं। अगर आप इनको बिना व्रत के बनाते हैं तो आप इसमें अपने इच्छा अनुसार कोई भी मसाले डाल सकते हैं। ये इतने टेस्टी लगते हैं कि आप इनको बिना व्रत में भी खाएंगे तब भी ये आपको बहुत अच्छे लगेंगे। देखिए मैंने सारे बड़े इसी तरह बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो मैंने एक पैन में मैंने घी ले लिया है। हम इसको डीप फ्राई नहीं करेंगे, हम इनको शैलो फ्राई ही करेंगे, क्योंकि व्रत में जब हम आ, खाते हैं तो हमें कम ऑयली खाना पसंद होता है, क्योंकि ज़्यादा ऑयली फिर हम डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए हम इसको डीप फ्राई नहीं करेंगे। अगर आप चाहें तो आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा क्रंची बड़े पसंद है तो आप डीप फ्राई भी इनको कर सकते हैं। मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ इनको। आप देखेंगे कि मैंने जितना भी घी इसमें डाला है उतना पूरा घी इसमें बना रहेगा और ये बड़े हमारे बिल्कुल एकदम सूखे हुए और बिल्कुल भी घी अब्जॉर्ब नहीं करेंगे।
इनमें अपने सारे बड़े सेक लेंगे, लेकिन हमारा घी उतना का उतना ही बना रहेगा। तो इस तरह बनाने से बड़े हमारे अच्छे से सिक भी जाते हैं और ज़्यादा घी भी नहीं सोखते हैं। और व्रत के लिए ये परफेक्ट रेसिपी है। हम इसको उलट पुलट कर गोल्डन होने तक सेक लेंगे। एक बैच मेरा सिक गया है, अब हम दूसरा बैच भी इसमें डाल देंगे। उनको भी हम उलट पुलट कर हम सेक लेंगे। अब देखिए हमारे बड़े बहुत ही ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बनके तैयार हुए हैं। देखिए बने हैं ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची, और इन्होंने एक बूंद भी ऑयल नहीं सोक किया है, क्योंकि हमने जितना भी घी उसमें डाला था पूरा घी हमारा वैसा का वैसे ही है। तो हमारे टेस्टी से बड़ा बनके तैयार है। चलिए हम व्रत वाली हरी चटनी भी बना लेते हैं, जो बड़ों के साथ और पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके लिए मैंने धनिया ले लिया है, उसको हम एक मिक्सिंग जार में डालेंगे और मैंने दो ग्रीन चिल्ली डाल दी है इसमें। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और वन टीस्पून मैंने डाल दिया है मूंगफली का पाउडर और एक मैं इसमें नींबू का रस डाल दूंगी। और अब हम इसमें वन टीस्पून दही डाल देंगे। सॉरी, मैंने वन टेबल स्पून डाला था। अब हम इसमें हम स्वादानुसार सॉल्ट डाल देंगे और भुना पिसा हुआ हम जीरा डाल देंगे और इन सभी को हम ग्राइंड कर लेंगे। देखिए हमारी चटपटी सी चटनी, मज़ेदार चटनी बनके तैयार है व्रत वाली। चलिए अब हम अपनी vrat ki thali लगा लेते हैं। तो मैंने Dahi ke Aloo लगा लिए हैं और मैं Sabudana Vada लगाऊंगी। फिर मैं चटनी मैंने लगा ली है। अब हम सर्व करेंगे अपने सिंगाड़े के आटे के पराठे। तो लीजिए हमारी यमी टमी डिलीशियस टेस्टी सी हमारी vrat ki thali बनके तैयार है। तो इसे आप बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये रेसिपीज़ आपको कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आया तो हो तो प्लीज़ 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 इसको लाइक करें और शेयर करें। आप मेरे वीडियो देखते हैं लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो चलिए फिर कल मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.